हेलो फ्रेंड्स मैं सरिता डावरा आज मैं आप लोगों को देखिए कि बड़ा सुन्दर एक सिंगल कलर का पैट्रन सिखाने वाली हूं यह इस पैट्रन की राइट साइड और यह इस पैट्रन की बैक साइड यह आप किसी पर प्रोजिक्ट पे डाले लेडिस कार्डिगन का बहुत प्यारा पैट्रन है यह और जेंट स्वेटर पे भी यह अच्छा लगेगा और हम इसे बच्चों की फ्रोग पे भी डाल सकते हैं तो चलिए अब हम इस pattern को शुरू करते हैं ये जो pattern है right size से शुरू होगा और 4 सिलाई होगा ये pattern है और इसके लिए जो फंदे चाहिए होंगे हमें वो 5 के multi पर प्लस 4 फंदे extra चाहिए होंगे तो चलिए अब हम इस pattern को बनाना शुरू करते हैं तो इसके लिए ये देखें मैंने फंदे डाल रखें हैं इसके जो फंदे डाले हैं मैंने 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 और 19 5 के multiple में 15 और 4 फंदे extra और border के बाद जो पहली से लाई आएगी वो इस तरह से आएगी पहला हमारा एजवला फंदा रहेगा आपकी मर्जिये बनाएए ये उतारेए उसके बाद धागा अपनी तरह दो फंदे उल्टे एक, दो धागा पीछे एक फंदा हम सीधा बनाएंगे और इस तरह से जाली डालेंगे और दो फंदों का एक फंदा करेंगे इस तरह से आगे से तो बस इनी पाँच फंदों का ये पैटरन है ये देखिए दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा और जाली डालके दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे तो इसको बार बार रिपीट करेंगे ये देखिए दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, जाली डालेंगे और दो फंदों का एक फंदा करेंगे आगे से एक बार फिर से देखेंगे दो फंदे उल्टे धागा पीछे एक फंदा सीधा जाली डालेंगे और दो फंदों का एक फंदा करेंगे आगे से और लास्ट में दो फंदे उल्टे और ये एक एज्वाला फंदा पेटरन की सेकेंड रू बैक साइड एज्वाले फंदे को उल्टा बनाएंगे धागा पीछे दो फंदे सीधे एक दो धागा अपमी तरफ तीन फंदे उल्टे एक दो और ती ये एक पेटरन कंप्लीट हो गया अब यहाँ से रिपीट पेटरन शुरू होगा दो फंदे सीधे धागा अपने तरफ तीन फंदे उल्टे धागा पीछे दो फंदे सीधे धागा अपने तरफ फिरसे तीन फंदे उल्टे एक दो तीन धागा पीछे दो फंदे सीधे और लास्ट एज्वला फंदा पेटरन की थार्ड रो फ्रंट साइट एज्वला फंदे को सीधा बनाईए धागा अपनी तरफ दो फंदे उल्डे धागा पीछे अब यहाँ पे देखिए दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे और इस तरह से जाली डालेंगे एक फंदा सीधा तो यह एक पेटरन कंप्लेट हो गया धागा अपनी तरफ फिर से रिपीट पेटरन शुरू हो रहा है दो फंदे उल्डे धागा पीछे दो फंदों का एक फंदा जाली डालेंगे एक फंदा सीधा धागा अपने तरफ दो फंदे उल्टे धागा पीछे दो फंदों का एक फंदा जाली डालेंगे एक फंदा सीधा लास्ट दो फंदे उल्टे और एक लास्ट हमारा एज्वाला फंदा पेटरन की फोर्थ रोप बैक साइड एज्वाल फंद उल्टा बनाएंगे और बैक साइड से इसकी सारी सिलाईया एक जैसी आएंगी अब ये देखिए दो फंदे सीखे धागा अपने तरफ तीन फंदे उल्टे एक दो तीन धागा पीछे फिर से दो फंदे सीखे धागा अपनी तरफ तीन फंदे उल्टे एक दो तीन धागा पीछे दो फंदे सीखे एक दो तीन फंदे उल्टे एक दो तीन फंदे उल्टे एक दो तीन लास्ट एजवाला फंदा तो इनी चार सिलाईयों को हमें रिपीट करते जाना है तो ये पेटर्न बनना इससे शुरू हो जाएगा तो बार-बार अगर हम इन चार सिलाईयों को रिपीट करेंगे तो ये देखिए ये इस तरह से एक बड़ा सुन्दर सा पेटरन बनके रेडि हो जाएगा उमीद करते हूँ आपको ये पेटरन अच्छा लगेगा और इसे एक बार जुरूर ट्राइ करिए और अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर कीजिए मेरी वीडियो को दूसरों के साथ शेयर कीजिए इसी के साथ इस वीडियो को एंड करते हैं और मिलते हैं एक नए वीडियो में नए पेटरन के साथ अगर अगर मेरे चैनल पर नए वीवर्स हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जुरूर कीजिए और बेल आइकन को भी दबा दिजिए ताकि आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके